मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें आपको बताया था कि UP government जो फ़ोन बांट रही है उसका वॉलपेपर कैसे हटाएं, उसमें जो रिस्ट्रिक्शंस लगी हुई हैं उनको कैसे हटाएं। तो आप में से कई लोग हटा पाए होंगे, कई लोग नहीं हटा पाए होंगे, कोई बात नहीं। आज के इस वीडियो में आपको कुछ पॉइंट्स बताने वाला हूं जो कि मुझे लगता है कि आपको पता होने चाहिए अगर आप UP government द्वारा दिए गए फ़ोन को चलाना चाहते हो। नहीं भी पता होगा तो कोई नुकसान नहीं है, पर जानकारी रहे तो ज़्यादा बेहतर है। मैं आपको चीज़ें बताऊंगा, उनके साथ उनके रीज़न बताऊंगा, और अगर आपको सही लगता है तो आप उन चीज़ों को यूज़ कीजिएगा, वरना कोई बात नहीं। तो इतना तो आपको पता ही होगा कि गवर्नमेंट जो आपको फ़ोन दे रही है वो सैमसंग ए थर्टी एस का मॉडल है, जिसको कि जब आप सेटअप करने जाओगे उसी वक्त आपके फ़ोन में लिख के आ जाएगा this phone is configured by UP DESCO. अब जिसे नहीं पता यूपी डेस्को क्या है, ये एक पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है, यानी कि इस कंपनी में इक्यावन, इक्यावन या उससे ज़्यादा परसेंट की पार्टनरशिप गवर्नमेंट की है। बेसिकली मोटा मोटा फ़ोन है, उस फ़ोन को कंट्रोल कर रही है गवर्नमेंट। क्या क्या कंट्रोल कर रही है? कैमरा, फाइल्स यानी स्टोरेज, और आपका ऐप्स, आपकी स्क्रीन, आपकी माइक, आपके मैसेजेस, यानी कि पूरा का पूरा फ़ोन वो चाहे तो कंट्रोल कर सकती है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि गवर्नमेंट कंट्रोल कर ही रही है, गवर्नमेंट इसीलिए बैठी है कि आप फ़ोन में क्या चला रहे हो देखिए। नहीं, ऐसा समझो कि आप बंदूक की नोक पे हो, गोली नहीं चल रही, आपको मारा नहीं जा रहा है, लेकिन आप नोक पे हो, कभी भी ट्रिगर दबाया जा सकता है। तो थोड़ा सा आपको समझने की जरूरत है कि कैसे कैसे किन चीजों को डील करना है। अब एक्चुअली तो देखा जाए तो ये फोन आपको कभी भी वो आज़ादी नहीं दे पाएगा। कहीं ना कहीं देखो ऐसा होता है ना, आज़ादी क्या होती है, कई बार हम कोई चीज़ गलत नहीं करते हैं लेकिन हम नहीं चाहते हैं कि किसी को वो चीज़ पता चले। एक वाइट एरिया होता है, एक ब्लैक एरिया होता है। ब्लैक वो होता है जो गलत होता है और हम नहीं चाहते हैं लोगों को पता चले। एक होता है वाइट जो कि सही होता है और हम चाहते हैं लोगों को पता चले। लेकिन बीच में एक आता है ग्रे एरिया, ठीक है। वो इंसान नहीं चाहता है कि उसकी प्राइवेट इंफॉर्मेशन पब्लिक हो, हो जाएगी तो कोई दिक्कत नहीं है, पर नहीं चाहता है वो। जैसे कि एक एग्जांपल बताता हूं आपको, थोड़ा सा सुनने में एग्जांपल बुरा लग सकता है। हम सब चड्डी पहनते हैं, हम सबको पता है उसके अंदर क्या है, लेकिन हम नंगे नहीं घूमते हैं क्योंकि वो एक ग्रे एरिया में आता है। पता सबको है पर कोई पब्लिक नहीं करना चाहता। वैसे ही ऐसी बहुत सारी हमारी पर्सनल इंफॉर्मेशन है जो हम पब्लिक नहीं करना चाहते हैं, लेकिन इस फोन के पास होने की वजह से वो पब्लिक हो सकती है, क्योंकि ऑन द टाइम माइक भी रिकॉर्ड कर रहा है, माइक कीवर्ड्स पकड़ेगा। कीवर्ड्स यानी कि अगर आप कुछ ऐसे वैसे शब्द बोल रहे हो, फोन रखा हुआ है, आप किसी से भी बात कर रहे हो, कुछ कीवर्ड आप बोल रहे हो, हो सकता है यूपी डेस्को इस चीज को यूज़ कर सकती है आपके खिलाफ, या फिर आपके फ़ोन में कोई फाइल रखी हुई है उसे यूज़ कर सकती है। भाई कोई चीज़ सोचना गलत थोड़ी ना है, करना गलत है ना। अब ये तो आपके घर के अंदर घुस जाना हुआ कि हर घर में एक जासूस बैठा दिया गवर्नमेंट ने, चाहे जासूस कोई डेटा दे चाहे ना दे, लेकिन बैठा तो है ना। तो इस चीज से बचने के कुछ तरीके हैं, कुछ पॉइंट्स हैं जो कि मुझे लगता है सही हैं, तो मैं आपको बताता हूं। सबसे पहली चीज कि आप अपने गैलरी में कोई भी पर्सनल फोटो या फिर अपने फाइल्स में कोई भी पर्सनल डेटा मत रखिए, क्या पता कब वो सर्वर पे अपलोड कर ले। अगर आपको लग रहा है कि यार सर्वर पे अपलोड करना तो बहुत मुश्किल काम होगा, मतलब 10-12 बंदे बैठेंगे कंप्यूटर ठुक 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 करेंगे, नहीं। आ, मैं जब कॉलेज में था तो एक सिंपल सा ऐप आता था, उसको किसी भी फ़ोन में इंस्टॉल कर दो, वो ऐप अपने आप हाइड हो जाएगा। आपके फ़ोन का सारा डेटा, गैलरी की सारी फोटोज, व्हाट्सएप के चैट, मोबाइल के message, call log, call recording सब अपलोड कर देता है एक सिंगल ऐप। तो बहुत ईजी है। गवर्नमेंट चाहे तो एक साथ कई लोगों का डेटा अपलोड कर सकती है, ना गवर्नमेंट चाहे तो कोई कंपनी कर सकती है। चलो अच्छा, एक बार कंपनी और गवर्नमेंट दोनों ना चाहे तो आपको पता ही है गवर्नमेंट की वेबसाइटें हैक करना, गवर्नमेंट के सर्वर्स हैक करना कितना ईजी है। कोई भी थर्ड पार्टी हैकर आकर के एक साथ एक सेंट्रलाइज जगह से सबका डेटा कॉपी कर सकता है, चोरी कर सकता है। इसलिए फोन में ज्यादा पर्सनल फोटोज, डिटेल्स, फाइल्स ना रखें। दूसरी चीज जो आपको इस फोन को यूज करते हुए प्रिफर करनी है वो है वीपीएन को यूज करना, यानी कि वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क को यूज करना। जब आप इंटरनेट पे कुछ भी सर्च करते हो, फॉर एग्जांपल मैं सर्च कर रहा हूं StartUp Shouter YouTube channel, Google पे सर्च मारा है, तो ऐसा समझो कि वो एक अनइनक्रिप्टेड फॉर्म में, अभी तो इंक्रिप्शन आ गया पर फिर भी डेटा प्रोवाइडर के लिए अनइनक्रिप्टेड फॉर्म में वो सर्च क्वेरी उनके पास जा रही है, वो देख सकते हैं कि मैं क्या सर्च कर रहा हूं। एग्जाम्पल समझाता हूं, गवर्नमेंट कुछ वेबसाइटें बैन कर देती है, ठीक है, तो अब अगर आप उस वेबसाइट को सर्च करोगे डायरेक्टली तो वो नहीं खुलेगा, क्योंकि जो वेबसाइट एक्चुअली बैन नहीं हुई है, जो इंटरनेट प्रोवाइडर है उसने उस रिक्वेस्ट को ही कट कर दिया, उस एक्सेस को ही ब्लॉक कर दिया, यानी कि आपको उस वेबसाइट के सर्वर तक जाने ही नहीं दिया। लेकिन वीपीएन का यूज करने पे क्या होता है कि वो जो आपकी क्वेरी है वो एक सम, एक तरीके से समझ लो पैक हो जाती है, कवर अप हो जाती है, डेटा प्रोवाइडर को पता नहीं चलता कि आप क्या सर्च कर रहे हो, तो उस केस में वेबसाइटें खुल जाती हैं। मैं कोई गलत वेबसाइट या बैंड वेबसाइट खोलने को नहीं कह रहा हूं, मैं बस ये कह रहा हूं कि वीपीएन यूज करने से, मतलब मेरा मोटिव अलग है, मैं चाहता हूं कि आप वीपीएन यूज करो ताकि आपके सर्च रिजल्ट्स इनक्रिप्टेड फॉर्म में हो और ट्रैक ना किए जा सके। तीसरी चीज जो आपको अपने फोन के साथ करनी है, जरूरी नहीं है कि आपका गवर्नमेंट वाला ही फोन हो, आप किसी भी फोन में ये चीज कर सकते हो। मैंने शायद पिछले एक वीडियो में भी इसके बारे में बताया था। एक्चुअली आप अपने फोन में एड्स को कम कर सकते हो, क्योंकि कई बार एड्स बहुत ज़्यादा ब्लोट हो जाते हैं, मतलब फ़ोन अनलॉक करो तो ऐड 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 पूरे नोटिफिकेशन में भरे रहते हैं। उसको कम करने के लिए प्राइवेट डीएनएस में चले जाइए, फ़ोन की सेटिंग में प्राइवेट डीएनएस में मैनुअली टाइप कीजिए D N S dot AdGuard dot com और अप्लाई कर दीजिए। उसके बाद आपको मिनिमम ऐड दिखेंगे अपने फ़ोन में, फ़ोन चलाना थोड़ा इजी हो जाएगा। और बेसिकली ओवरऑल अभी तक मैं जितना समझ पाया हूँ मुझे ऐसा कुछ दिखा तो नहीं है कि लोगों के साथ ऐसा हो रहा है, पर खतरा है। वही है ना कि बंदूक के नोक पे हो आप, तो मेरा तो यही सजेशन होगा कि आप इस फ़ोन को दो चीज़ों के लिए यूज़ कर सकते हो, एक वाईफाई रिपीटर की तरह या फिर वाईफाई हॉटस्पॉट क्रिएट करने के लिए, या फिर दूसरा है ऑनलाइन क्लासेस करने के लिए, जो कि थोड़ा मुश्किल होगा आपके लिए, लेकिन एक्चुअली फ़ोन इसीलिए दिया गया है, तो पढ़ने के लिए दिया गया है। दूसरा आप उसमें पढ़ाई कर सकते हो, और पहला है कि वाईफाई हॉटस्पॉट रिपीटर की तरह यूज़ करके अपना कमरे भर में हॉटस्पॉट बना के दूसरे फ़ोन से यूज़ करते कर सकते हो, यानी कि बेसिकली इस फ़ोन को सेकेंडरी फ़ोन बना सकते हो। तो इतनी ही थी जानकारी, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में।